Hello everyone, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। Welcome to my channel Wisdom of Ayurveda. Myself doctor Tanvi Sood. आज इस COVID-19 के दौर में खुद के और समाज के बचाव के लिए हर कोई अपनी भूमिका निभा रहा है। हम सुरक्षित हैं तभी हमारा परिवार और तभी ये देश सुरक्षित रह सकता है। तो आज हम इस वीडियो में कैसे हम खुद को और अपने परिवार को सुरक्षित रख सकते हैं, इस बात पर चर्चा करेंगे। आज इस वीडियो में हम जिन विशेष आदतों पर चर्चा करेंगे, उन आदतों का व्यवहार न केवल COVID-19 वैश्विक महामारी में बल्कि भविष्य में भी निरंतर नियम में लाना होगा। सर्वप्रथम हमें एक निश्चित समय के बाद और सही ढंग से घर में जो भी साबुन उपलब्ध हो या अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर से हाथों को साफ करना चाहिए। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि रसोई में काम करते समय या ऐसी जगह जहां आप अग्नि के संपर्क में आ सकते हैं, वहां अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर का प्रयोग ना करें। छोटे बच्चों से भी इसकी दूरी को बनाए रखें। इसके साथ साथ हम कहीं भी दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में हों तो लगभग 1 मीटर की दूरी बनाकर रखें और ये आदत हमें घर से ही शुरू करनी चाहिए। जो भी इस वीडियो को देख रहा है वे अपने परिवार को एक निश्चित दूरी बनाने का विमर्श जरूर दें, क्योंकि जो आदतें हम घर में सीखते हैं वही समाज में भी प्रदर्शित करते हैं। इस तरह दूरी बनाने के द्वारा हम अगर कोई व्यक्ति छींकता है, खांसता है तो उसके संक्रमण से खुद को बचा सकते हैं। साथ ही हमें भीड़ वाली जगहों में जाने से बचना चाहिए तथा अपने परिवार के सदस्यों को भी रोकना चाहिए, क्योंकि भीड़ वाली जगह में 1 मीटर की दूरी बनाए रखना असंभव हो जाता है। हमें अनावश्यक घरों से बाहर नहीं निकलना चाहिए। जरूरी हो तो मास्क पहन के ही घर से बाहर निकलें तथा पूर्व में कहे गए नियमों का पालन करें। अगर समय में खांसी, बुखार, गला दर्द जैसे लक्षण देखें तो पूर्ण रूप से ठीक होने के बाद ही घर से बाहर निकलें तथा अन्य घर के सदस्यों से भी दूरी बनाए रखें। कोशिश करें कि बार-बार अपने नाक, आंख और मुख को हाथ ना लगाएं, क्योंकि यदि गलती से हमने किसी संक्रमित चीज को छू लिया हो तो ये वायरस आंख, नाक और मुख के द्वारा हमारे शरीर को संक्रमित कर सकता है। अगर आपको लगता है कि आपको बुखार, खांसी, सांस लेने में अधिक दिक्कत हो रही है और चिकित्सक के परामर्श की अति आवश्यकता है तो संभव हो सके तो अपने लोकल हेल्थ अथॉरिटी को प्रथम फ़ोन करके उनका परामर्श लें, क्योंकि वो आपके एरिया की जानकारी आपसे अच्छी रखते हैं। अगर आप पहले ही फ़ोन कर लेंगे तो सही चिकित्सा तक पहुंचने में आपको मदद मिलेगी और साथ ही साथ इस तरह आप इस वायरस को अन्य लोगों में संक्रमित करने से भी बचा सकते हैं।
इसके साथ खुद को ताज़ा खबरों से भी अपडेट रखें। नेशनल एंड लोकल अथॉरिटी समय समय पर आपके इलाके की जानकारी से आपको अवगत कराती है। उन सभी जानकारियों से अवगत रहें और सोशल प्लेटफॉर्म का दुरुपयोग ना करें, गलत अफवाहें ना फैलाएं। नेक्स्ट, हाथ मिलाना, गले मिलकर या चरण स्पर्श करके अपने जानकार का अभिवादन करने की हमें आदत है, परंतु ऐसे सोशल डिस्टेंस मेंटेन करने वाली महामारी में हम कैसे अपने जानकार का अभिवादन कर सकते हैं? तो सर्वप्रथम हम नमस्ते कर कर किसी का भी अभिवादन कर सकते हैं। नमस्ते संस्कृत शब्द नमस से बना है, जिसका अर्थ है मेरा सर आपके सामने झुक गया। मेरे विचार से इससे बड़ा अभिवादन किसी का भी नहीं हो सकता। नेक्स्ट, इसके साथ साथ हम हाथ हिलाकर या सर हिलाकर या हाथ को अपने हृदय पर रखकर इन विभिन्न मापदंडों का प्रयोग कर कर किसी का भी अभिवादन कर सकते हैं। आज इस महामारी में घर की आवश्यक वस्तुएं बाजार से खरीदना एक बहुत बड़ी समस्या बन गई है। कहीं वे वस्तुएं संक्रमित तो नहीं, कहीं हम घर संक्रमण तो नहीं ले आए, इसका डर हमेशा ही लगा रहता है। तो इसका समाधान कैसे करें? जो भी व्यक्ति घर से सामान लेने बाहर जाए उसे मास्क पहनने को कहें। संभव हो तो खरीदारी के सामान के लिए घर से बना अपना साफ बैग लेकर जाएं। किसी भी दुकान पर सामान ले रहे हों तो वहां दुकानदार तथा अन्य व्यक्तियों से 1 मीटर की दूरी बनाए रखें। अगर किसी दुकान में लंबी भीड़ लगी हुई है तो आप उस समय किसी अन्य दुकान से खरीदे जाने वाला सामान खरीद सकते हैं। कोशिश करें कि इस दौरान आंख, नाक, मुख को ना छुएं। घर आने पर सर्वप्रथम घर के बाहर जूतों को खोलें तथा हाथों को धोएं। संभव हो तो बाजार से लाई जाने वाली वस्तुओं को कम से कम 1 से 2 दिन तक किसी ऐसी जगह पर जहां पर आप और आपका परिवार ज़्यादा ना जाता हो वहां पर स्टोर कर कर रखें। अब गर्मियों का मौसम है तो फल सब्जियों को घर लाते ही रेफ्रिजरेटर में रखना तथा ठंडे स्थान में रखना आवश्यक हो गया है। तो ऐसे में अपने हाथों को धोकर फल और सब्जियों को साफ पानी से अच्छी तरह से धोकर उसे सुखाकर आप कपड़े के थैलों में या कागज़ से लपेटकर रेफ्रिजरेटर में या अपने घर में रख सकते हैं। किसी भी खरीदारी में पैसों का लेन देन होता ही है। जब भी नोटों को छुए तो हाथों को मुख से लगाने से बचाएं। बहुत से लोगों को पैसों को थूक लगाकर गिनने की भी आदत होती है, तो ऐसे लोगों को ये करने से हमें रोकना चाहिए। कोशिश करें कि जब भी बाजार में सामान खरीदने जाएं तो सामान को इस तरह से खरीदें कि दुकानदार से पैसे वापस लेने की आवश्यकता ना पड़े, या घर वापस लाए हुए पैसों को कुछ समय के लिए किसी अन्य स्थान पर सुरक्षित रखें तथा उनके संपर्क में आने से बचें।
कोई व्यक्ति इस महामारी के दौरान अपने काम से वापस आ रहा है या बाज़ार सामान लेने गया है, वहाँ से वापस आ रहा है, तो हमें उसके पहने हुए वस्त्रों को आते ही तुरंत धोने की आदत बनानी चाहिए। हम नियमित रूप से जैसे कपड़े धोते हैं वैसे धोएं, हाथों को साफ रखें तथा कपड़े सूखने के बाद भी हम उन्हें छूने से पहले अपने हाथों को धोएं। बहुत सी महिलाएं इस COVID-19 के संक्रमण काल में गर्भवती हैं या नई नई मां बनी हैं, तो उन्हें इन सभी आदतों का ध्यान रखने की ज़रूरत अन्य लोगों से 100 गुना बढ़ जाता है। इसलिए इन सभी अच्छी आदतों को अपनाएं और खुद को अनुशासित रखें, क्योंकि अनुशासन का वास्तविक अर्थ ही स्वयं और दूसरे को हानि पहुंचाने वाली प्रवृत्तियों पर नियंत्रण करना है। Be smart, be safe and be kind.